उत्तराखंड में इन दिनों एक बड़ा शोर मचा हुआ है कि उत्तराखंड सरकार ने उत्तराखंड में होने वाले चुगान कार्य को प्राइवेटाइजेशन में डाल दिया है। तमाम नदियों में प्राइवेट लोग काम करेंगे। इसको लेकर के पूरे प्रदेश में हंगामा मचा हुआ है। लोगों की रोजी रोटी इस खनन के काम से जुड़ी है। ऐसे में लोग काफ़ी परेशान हैं। हमारे साथ बात करने के लिए डायरेक्टर माइनिंग है पैट्रिक साहब, उनसे जानेंगे क्या वाकई में उत्तराखंड सरकार ने इन नदियों को प्राइवेट हाथों में सौंप दिया है।
नहीं नहीं, ये सरासर गलत है। ये सब भ्रांति फैलाई जा रही है। इनफैक्ट देखिए, जो पहले उत्तर प्रदेश की जो नियमावली जो हम लोगों ने अडॉप्ट किया था, उसमें प्रावधान था कि जो पट्टेधारक है उनसे रॉयल्टी या डेडेंट वगैरह कलेक्शन के लिए गवर्नमेंट ठेकेदार को मैंने चयनित कर सकती है। और जब हमने अभी नई नियमावली जो बनाई है अपनी उपखनिज नियमावली, उसमें भी हमने नियम सिक्सटी नाइन में प्रावधानित किए हैं कि टेंडर के माध्यम से ट्रांसपेरेंट वे में गवर्नमेंट चाहे तो एक किसी ठेकेदार को चयनित कर सकती है, जो कि पट्टाधारक जो अभी हैं एग्जिस्टिंग, उनसे रॉयल्टी या डेडेंट कलेक्शन कर सकती है और गवर्नमेंट को जमा करेगी। और अभी वही व्यवस्था है। ये कहना किसी का कि नहीं प्राइवेट आके मैंने खनन करेगी, ये सब गलत है। जो पट्टाधारक है बदल निगम है, फॉर एग्जाम्पल वन विकास निगम, वन विकास निगम ही पट्टाधारक के रूप में काम करेगा, वही रवाना काटेगा। वो प्राइवेट एजेंसी जो मैंने आपका ठेकेदार जो चयनित होगा वो जाके रवाना नहीं काटेगा। कोई भी पट्टे हैं, वेदर प्राइवेट हैं, जितने भी पट्टाधारक हैं वो पट्टाधारक की स्थिति में बने रहेंगे। ये इनका काम सिर्फ ये रहेगा कि ये रॉयल्टी या डेडेंट कलेक्शन करें, गवर्नमेंट को दें। तो ऐसा ऐसा कुछ नहीं है कि लाइक आके मैंने गवर्नमेंट किसी प्राइवेट एजेंसी को मैंने के माध्यम से खनन कराने जा रही है।
अच्छा सर, एक बात और निकल के सामने आ रही है कि जिस तरह से पहले अनियंत्रित रूप से अवैध खनन होता था, कहीं ना कहीं इस टेंडर प्रक्रिया के बाद उस पर भी लगाम लगने वाली है। कहीं वही लोग तो नहीं हैं जो अवैध खनन में लिप्त रहते थे और उनको डर है कि इस प्रकार की प्रक्रिया होने के बाद अवैध खनन पर लगाम लग जाएगी, वो लोग उस तरह से काम नहीं कर पाएंगे। क्योंकि आपने बताया कि राजस्व जो प्राप्त होता था सरकार को पूरे उत्तराखंड से लगभग सौ करोड़ का होता था। इस टेंडर प्रक्रिया के बाद कितने करोड़ राज्य सरकार को मिलेंगे और विकास के कार्यों में कितनी मदद मिलेगी?
देखिए, जो चारों मैदानी जनपद है, यहाँ उपखनिज का सबसे बड़ा कारोबार होता है और माइनिंग होती है। इन जनपदों से पिछले विगत सालों में सौ करोड़ के लगभग राजस्व प्राप्त हो रहा था, जबकि जितने हमारे पट्टे संरक्षण है उनकी जो कैपेसिटी जो मटेरियल की जो है मात्रा, वो उसके सापेक्ष देखा जाए तो हमसे हम कम से कम तीन सौ करोड़ से अधिक ही प्राप्त होना चाहिए था। तो इस प्रक्रिया से कम से कम अभी जैसे हम लोगों ने सौ करोड़ के स्थान पर जैसे हमने टेंडर वगैरह निकाला जो हमारे मात्रा के आधार पर, तो क्या है कि पहले ये होता था कि सौ करोड़ की प्राप्ति हो रही थी और एक करवाने से जैसे बार बार जैसे इलीगल माइनिंग भी हो रही होगी, ट्रांसपोर्टेशन भी चलते जा रहे थे और पूरी निकासी नहीं दर्शा पा रहे थे। अब ये है जो चयनित जो संस्था है, जो ठेकेदार है, कम से कम ये एक मुख्य जैसे तीन सौ तीन करोड़ पर मैंने बोली गई है अभी इसकी, तो तीन सौ तीन करोड़ में समझिए कि सौ जहाँ मिलता था वहाँ भी तीन सौ से ऊपर ही हमें मिलेगा, एक तो रेवेन्यू ये प्लस उस पर अदर टैक्सेस मिले, कुल मिला के चार सौ के लगभग हो जाए। तो ऑलमोस्ट नेट देखिए तो तीन सौ करोड़ का स्टेट गवर्नमेंट को फ़ायदा होगा। प्लस ये एजेंसी क्या करेंगे, जैसे पट्टाधारक के यहाँ से जो भी ट्रांसपोर्टर लेके चला माल, वहाँ से यदि ओवरलोड लेके आएगा या बिना रवाना के यदि एक गाड़ी से एक रवाना पर पहले तीन चार ऐसे निकाल लेते थे, वो संभव नहीं हो पाएगा, क्योंकि तो नाका लगाएगा आगे, पटा क्षेत्र में नहीं, पटा क्षेत्र से बाहर जहाँ की ये रास्ते पर निकलते हैं, तो वो वहाँ भी वो चेक करेगा उसको, और चेक करके गवर्नमेंट को मैंने बताएगा, हम लोग उस पर पेनल्टी भी मारेंगे।
तो सीधे तौर पर कहें, जो अवैध खनन की शिकायतें पहले प्रदेश में मिलती थीं, इस टेंडर प्रक्रिया के बाद सीधे तौर पर वो अवैध खनन पर पूरी तरह से रोक लग जाएगी।
जी। बिल्कुल पूरी तरह से रोक लगने वाली है। और जो एक रवाने पर ही कई बार एक रवाने को यूज़ करते हुए अवैध जो खनन होता था उस पर पूरा नायब होगा, टोटल उस पर चेकबंदी हुई है।
उत्तराखंड में खनन कारोबार काफ़ी बड़े स्तर पे होता है। उत्तराखंड की इकोनॉमी खनन पर काफ़ी डिपेंड करती है, क्योंकि हर साल लगभग 40 से पचास हज़ार लोग ऐसे हैं जो सीधे तौर पे खनन के इस काम से जुड़े हैं। ट्रांसपोर्टरों को ज़रूर भ्रमित किया जा रहा है कि उनके काम पे प्रभाव पड़ेगा, लेकिन इस पूरी टेंडर प्रक्रिया से किसी भी प्रकार से ट्रांसपोर्टरों को कोई नुकसान नहीं होने वाला है, उनको बल, बल्कि फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि जिस तरह से पहले उनको नुकसान होता था, गाड़ी के पटे टूटते थे, टायर ख़राब होते थे, अब उस प्रकार की प्रक्रिया वो उनके साथ नहीं होगी। सीधे तौर पे अवैध खनन पर लगाम लगाने के लिए सरकार ने बहुत ही कड़ा कदम उठाया है। साथ ही जो राजस्व की प्राप्ति राज्य सरकार को 100 करोड़ के रूप में होती थी, अब वो प्राप्ति 400 करोड़ के रूप में होने वाली है। लगभग 300 करोड़ का हर साल फायदा राज्य सरकार को होगा। वहीं कुछ लोग ऐसे हैं जो लगातार इस प्रक्रिया पर सवाल खड़े कर रहे हैं। विपक्ष का काम है सवाल खड़े करना, और शायद इस प्रक्रिया में अगर कुछ गड़बड़ हो तो वो सामने भी आएगी। लेकिन जिस तरह से लगातार बात सामने रखी गई सरकार के द्वारा, सीधे तौर पर साफ नजर आ रहा है कि राज्य सरकार को बहुत बड़ा फायदा होने वाला है, अवैध खनन पर लगाम लगने वाली है, और जो लोग अवैध खनन से जुड़े रहते थे शायद उनको भारी नुकसान होने वाला है। Danish Khan, ABP live, Uttarakhand.